तो आज हम अपने इस वीडियो में देखेंगे टीचिंग इड्स के बार में अगर आप बीएड कर रहे हैं तो यह टीचिंग इड्स का जो टॉपिक है काफी जादा इंपॉर्टेंट टॉपिक है तो अगर आप उसकी पीडियाफ चाहिए तो उसकी लिंक मैं आप वहास जाके चेक कर सकते हैं तो चली हम लोग देख लेते हैं आईली सौरी के बारे में जो कौनगों से पॉइंट हमाज कवर करेंगे सबसे पहले हम उसके डैफिनिशन देख लेंगे जो है टीचिंग इड्स का उसके बाद हम इंप्रॉटेंस ओफ टीचिंग इड्स उसके बाद types of teaching aids देखेंगे, principles of teaching aids, merits of teaching aids, characteristics of teaching aids यह सारे point हम लोग इसमें cover करने की कोशिश करेंगे तो चलिए हम लोग start करते हैं कि teaching aids क्या होता है तो teaching aids, teaching aids को हिंदी में हम शेक्षन सामगरी कह सकते हैं शेक्षिक सामगरी भी से हम कह सकते हैं teaching aids नाम से पता चलता है आप लोग को कि जब teaching के समय जो teacher पढ़ाया रही है उसके समय जो aid यूज करती है, जो instrument या तो जो equipment यूज करती है उसे ही teaching aids कहा जाता है, ठीक है तो हम उसे कुछ definitions पर देख लेंगे सबसे पहले हम उसके बारे में जान लेते हैं teaching aid is any equipment that helps teacher while teaching तो यहाँ पर क्या मतलब है कि teaching aids है वो क्या होता है कि कोई भी ऐसा equipment जो teacher यूज कर रही है अपने teaching के दोरान, अपने teaching के समय जो भी aid वो यूज कर रही है उसे teaching aids कहते हैं ठीक है, it makes teaching more interesting and effective तो इससे क्या होता है कि जो teaching है वो जादा more interesting और more effective हो जाता है उसे जादा बच्चे लोग अच्छे तरीकी से समझते हैं साथ ही जो बच्चे हैं उनको खुद को भी interest आता है पढ़ने के लिए क्योंकि अगर जो teacher है अगर कोई teaching aid use नहीं कर रही है तो ऐसे में बच्चे को भी interest बिल्कुल नहीं आएगा तो इसलिए हर teacher को क्या है teaching aid use करना चाहिए इसे मैंनों example देख लेते हैं example हो गया flash card, charts, picture, flex chart बहुत सरे इसके example है तो आप चाहिए तो इसमें और भी teaching aid aid use कर सकते हैं अब हम आगे देख लेते हैं कुछ definitions देख लेते हैं kinder as James के according teaching aids क्या है audio visual aids are any device which can be used to make learning experience more concrete more realistic and more dynamic तो kinder के according क्या है कि जो audio visual aid है उससे क्या होता है कि जो teaching है वो ज़्यादा concrete, ज़्यादा realistic और dynamic यानि ज्यादा वास्तविक, ज्यादा सजीव और ज्यादा साकार लगता है यानि कि अगर हम बिना audio visual aid के पढ़ाएंगी बच्चे को तो उसमें वास्तविकता नजर नहीं आएगी लेकिन अगर हम teaching aid use कर रहे हैं audio visual aid use कर रहे हैं तो उससे क्या होता है कि बच्चे लोग को उसमें वास्तविकता realistic उसमें नजर आता है तो इसलिए काफे साथ effective होता है अब हम आगे देख लेते हैं बर्टन के according क्या होता है audio visual aids audio visual aids are those sensory objects और images which initiate or stimulate and reinforce learning तो बर्टन नहीं क्या कहा है कि audio visual aids एक ऐसे object या तो images होते हैं जो कि बच्चों को पढ़ने में लाइन learning में motivate करते हैं उनको reinforce करते हैं नि बल देते हैं यानि उनको पढ़ने में बहुत अधा helpful होते हैं यानि कि जो बच्चे हैं क्या बताया गया है कि बच्चे जो है audio visual aids से बहुत जल्दी से कोई चीज़ कैप्चर करते हैं बहुत जल्दी कोई चीज़ सीख लेते हैं ठीक है तो ये सभी हमने teaching aids के definition पढ़ लिये हैं आगे हम लोग importance देख लेते हैं कि importance क्या होता है तो इसके importance के बारे में इसके महत्र के बारे में Joseph का क्या कहना है Joseph J. Webster का क्या कहना है हम लोग देख लेते हैं according to Joseph J. Webber our perception about various things is based 40% on visual 25% on audio 17% on touch 15% on other physical experience 3% on test and smell यानि आप यहां से देख सकते हैं कि Joseph J. Webber ने क्या कहा है कि जो visual है यानि बच्चे जो है 40% यानि हाँ पर सबसे ज़्यादा परसेंट कि इसके बताया गया है बच्चे कोई जीज देखके जल्दी सीख लेते हैं उसके बाद उन्होंने बताया है कि उन्हों बच्चे सॉरी ओडियो ओडियो से बच्चे कितना सीखता है 25% यानि 25% उसको उन्होंने बताया है सबसे 1st 40% सबसे 2nd Audio यानि कि यहां पर हम देख सकते हैं कि आगे चले हम लोग देख लेते हैं फॉस्ट है इट मेक्स टीचिंग इंट्रेस्ट इंट्रेस्टिंग यानि कि देखिए अगर बच्चे को टीचर पढ़ा रही है और वो साथ में अगर ऑडियो विजुल एड्स यह तो कोई भी टीचिंग एड अगर वो यूज करती है त मतलब नहीं शो करते हैं तो बच्चे क्या होंगे बहुत ही बोर फिल करेंगे क्लास में इसलिए टीचिंग एड्स का बहुत ज़दा इंपोर्टेंस होता है अब सेकेंड देखते हैं सेकेंड है मोटिवेशन यानि जो ऑडियो विजुल एड्स या तो जो टीचिंग एड् इवेट भी करता है पढ़ने के लिए ठीक है धर देखते हैं अंडर्स्टेंडिंग तो जैसे कि हमको पता ही बच्चे लोग क्या कर लेते हैं अगर हम उनको टीचिंग एड्स के साथ पढ़ा रहे हैं तो बच्चे बहुत जल्दी कोई चीज कैप्चर करते हैं बहुत जल् देखते हैं avoiding boredom तो क्या होता है इससे क्या होता है बच्चे बोर नहीं होते हैं क्लास में यानि जो टीचर है वो सिर्फ पढ़ा रहे हैं टेक्स्ट बुक से पढ़ा रहे हैं और कोई teaching aid यूज नहीं कर रहे हैं तो ऐसे में क्या होता है बच्ची बोर हो जाते हैं तो अगर teacher teaching aid use कर रही है तो class में boredom नहीं होता है students learn easily तो बच्चे क्या करते है teaching aids के help से students है जल्दी सीख लेते हैं कोई चीज़ six देखते है capture attention तो जो teaching aid है वो क्या करते है बच्चों का जो ठ्यान अपने तरफ अकरशित करता है क्योंकि अगर teaching aid अगर कोई teacher use कर रही है तो इस से जो बच्चे क्या करते है बहुत अधा मतलब सीखनी के लिए तैयार रहते हैं और जो teaching aid है क्या करता है वो अपने तरफ उनका ध्यान कर लेता है ठीक है अब हम आगे देखेंगे आगे हम देखेंगे types of teaching aids तो teaching aids को थ्री ग्रूप में डिवाइड किया गया है देख सकते हैं आप visual aids, audio aids और audio visual aids तो ये तीन category में जो है teaching aids को डिवाइड किया गया है visual aids क्या होते हैं aids that we can see with our eyes और we can touch is visual aids जिसको हम देख सकते हैं छूँ सकते हैं वो हम उसको हम क्या कहते हैं visual aids examples में हो गया pictures, charts, maps, flash cards, bulletin board, chalkboard तो जिसे हम देख सकते हैं छूँ सकते हैं ऐसे को हम visual aids बोलते हैं और इसके example आप देख सकते हैं second देख लेते हैं audio aids aids that we can hear only audio aids मतलब जिसको हम सिर्फ सुन सकते हैं जिसको हम देख नहीं सकते तो इसका example कौन-कौन सा है examples है third देख लेते हैं third है audio visual aids तो इसका क्या मतलब हो गया audio visual aids का मतलब जिसे हम छो भी सकते हैं जिसे हम देख भी सकते हैं जिसे हम सुन भी सकते हैं यानि ये audio का भी work कर लेता है और video का भी इसमें visual का भी ये work कर लेता है the aids that is both visual और audio means we can see and hear at the same time, यानि हम उसको देख भी सकते हैं, हम सून भी सकते हैं, ऐसे को हम audio-visual aids बोलते हैं, example देख लेते हैं, television, film projector, और film strips, तो यह सभी क्या है audio-visual aids के example है, और इन तिन मेनी visual aids, audio-visual aids और audio-visual aids, तीनों में भी सबसे बेटर कौन सा है audio-visual aids, जहां पर बच्चा सुन भी सकता है, देख भी सकता है, तो यहां पर सबसे ज़्यादा हैं, audio-visual aids से बच्चे कोई चीज जल्दी सीख लेते हैं, तो ठीक है, यह थी मेरी आज की वीडियो, और हम जो बाकी के जो जो उसके parts बच्चे हुए हैं, जैसे की principles of teaching aids, characteristics of teaching aids, merits and demerits of teaching aids, यह हम next video में पढ़ेंगे, इसके part 2 में पढ़ेंगे, तो अगर आपको वीडियो चाहिए, तो आप प्लीज जो है मेरा चैनल को subscribe करना बिल्कुर मत भूलिएगा, हम लोग मिलते हैं next video में, जहां पर आपको उसके बाकी की जो बच्चे हुए जो उसके parts हैं, वो मिल जाएंगे, तब तक के लिए bye and take care.